किसी को बिन गुरू के ग्यान यारों मिल नहीं सकता जी हाँ बिना गुरू के ग्यान नहीं मिल सकता बिना गुरू के ग्यान होता ही नहीं है ये गुरू ही हैं जो हमारे जीवन को एक नया आयाम देते हैं एक नया मोड देते हैं और मेरे भी जीवन को हमारे गुरू ने एक नया आयाम दिया उसका शिल्प किया उसे बनाया और आज मैं जहां पर हूँ वो मेरे गुरू की कृपा है मेरे टीचर्स मेरे स्कूल की कृपा नमस्कार मैं नीरेज वंजारी अभी कर्रेंटली मैं शिर्राम कम्मिनिकेशन्स में अज़ सीनियर कॉपी एंड कंटेंट राइटर यहाँ पर मैं काम कर रहा हूँ और इससे पहले पांच सालों तक मैं निव्ज एंकर रहा हूँ मृद्यप्रदेश और जो भूपाल है वहाँ के लोकल चैनल्स में और रिज्जनल चैनल्स में मैंने काम किया है 10 जोलाई को हमारे स्कूल का बर्दे है तो सबसे पहले तो मेरे सकूल को हैपी बर्दे और मेरी एक मैं अपना खुद एक शैर करना चाहूँगा कि मेरे स्कूल के साथ मेरी क्या याद ही जुड़ी है तो अगर मैं उसकी पूरी बात करूँ तो अगर मेरा स्कूल नहीं होता अगर रेड रोस नहीं होता तो आज नीरजवंजारी यहां नहीं होता कारण ये है कि मुझे स्कूल में मेरे टीचर्स उन्होंने बहुत प्रमोट किया चाहे वो गाना हो या फिर लिखना हो, चाहे बूलना हो उसके लिए मेरे स्कूल ने खमिशा प्रमोट किया रेड रोस की सबसे अच्छी बात ये है कि रेड रोस में केवल पढ़ाई पर ही ध्यान नहीं दिया जाता रेड रोस का मानना ये है कि यहाँ पर जो बच्चे सीखते हैं जो दूसरी जो चीज़े हैं जो उनके अंदर का गुण है उन गुणों को हम किस तरह से निखार सकते हैं और यही कारण है कि मैं आज अपने प्रोफेशन में इतना अच्छा कर पा रहा हूं मैं आज गाने लिखता हूं कमर्शल्स लिखता हूं नियूज आंकरिंग की है तो इन सब में मेरी जो स्किल्स थी जो कि रेड रोस ने मुझे जो पॉलिश किया उस पज़ा से आज मैं इस जगहां पर पहुँच पाया तो once again wish you a very happy birthday रेड रोस और मैं चाहूंगा की रेड रोस ऐसे ही आगे बढ़ता रहे और मुझ जैसे और मुझसे भी अच्छे स्टूडिंट्स वो इस दुनिया को दे पन्यवा